अच्छा बच्छे ये दो कोशन आप देख लो ये कोशन नमर 14 और कोशन नमर 15 ठीक है इस कोशन नमर 14 में क्या दे रखा है if the matrix A is both symmetric and skew symmetric then ये चार option दे रखे हैं ठीक है तो ये question actually मैंने तुम लोग को note बताते हैं जब मैं note पर आ रहा था था null matrix होता है तो इसमें कोई solve करने वाली चीज़ तो है नहीं zero matrix हो गया अब आजा solution 15 में इसमें क्या बोला है if A is a square matrix such that A square is equal to A then find this value तो I think ऐसा भी question मैंने करा रखा है नहीं करा रखा है तो कोई बात नहीं ये given हो गया हमें क्या find out करना है I plus A whole Q minus 7 है इसका value हमें निकालना है अब तुम याद करो मैंने तुम लोगों को क्या बोला था कि अगर A plus B to the power N हो तो हम उस पर binomial नहीं लगा सकते if A and B is a matrix in general binomial नहीं लगा सकते जैसे अगर हो A plus B to the power 4 हो तो ऐसा नहीं है कि हम उस पे A plus B to the power 4 पर binomial लगा देंगे A plus B का whole cube हो तो A plus B के whole cube पे formula नहीं लगा देंगे A plus B के whole cube हला कब जब A और B matrix होगा in general नहीं कर सकते बताया था मैंने detail से हाँ बट अगर उस A और B में से कोई भी एक matrix identity matrix हो जाए तब हम जाके उस पर binomial लगा सकते हैं तब कोई problem नहीं है in detail मैंने already discuss कर रखा है अब यहाँ पे देखो I plus A में से एक matrix तो क्या होगी identity matrix होगी अब इसमें हम बिल्कुल आराम से binomial लगा सकते हैं कहीं कोई problem नहीं है तो binomial में लगा दिया A cube plus 3A square B plus 3AB square plus B cube minus 7 ऐसे लिख दिया तो हमें पता है कि identity matrix का कोई भी power लो वो एक identity matrix ही होगा तो I cube I हो गया प्लस यह क्या होगा 3IA, यह क्या होगा 3IA square A square को क्या लिख दिया A, given है na A square is A plus A cube को लिखा A square into A minus 7A लिख दिया ठीक है तो यह हो गया I plus 3IA, ठीक है तो I A is I, तो 3A plus 3A plus A square की जगा क्या लिख दिया A, चलो एक step all लिख दे रहा हूँ यह as it is लिख दिया minus 7A, तो यह क्या हो गया I plus 6A और यह plus A square, तो A square को फिर क्या लिख दिया A minus 7A तो यह क्या हो गया I plus 7A minus 7A तो यह दोनों cancel हो के null matrix तो this is I, तो option C is correct तो बच्चे यह मैंने question number 15 भी करा दिया तो देख लो, miscellaneous exercise से मैंने कितने questions करा दिया तुम लोगों को सबसे पहले मैंने question number 1 करा दिया, question number 2 करा दिया, question number 3 करा दिया 4 and 5, यह already मैंने तुमें as a note याद रखने के लिए बोला है, ठीक है question number 6 तुम बोल दिया, तुम खुछ से करोगे, 7 मैंने करा दिया I think 8 नहीं करा दिया, 9 नहीं करा दिया, 7, 9, 8 जो question है बिलकुल simple है ऐसे तो कई सारे question करा रखे, 9 question exactly 7 question के तरह बस data change है xy अलग अलग है, number अलग अलग है, तो यह भी आप कर लोगे, question number 10 छोड़ दिया अब question number 10 में बहुत बच्चे बोलेंगे कि बहुत बड़ा question है तो आपको कराना चाहिए तो ठीक है करा दूँगा, तुम doubt पूछ एक बार मुझे, तुम बोल देना कि मुझे नहीं समझ में आ रहा है लिखके भेज़ देना, जब हम लोग की online class होगी, मैं करा दूँगा ऐसा कुछ नहीं यह पढ़ो, उसमें बस दो matrix को multiply करोगे, answer आ जाएगा ठीक है, question number 11, इस type के question already मैंने कई सारे करा रखे, question number 12 करा दिया और यह 13, 14, 15 करा दिया, doubt होगा, question number 10 मुझे से पूछ लेना, मैं तुमें solve करके भेज दूँगा अगर doubt है तो किसी बच्चे को है, तो यह हमारा क्या हो गया, matrix का mislaneous exercise भी हमारा complete हो गया तो अभी हमारे पास क्या-क्या बच्चा हुआ है, देख लो बच्चे, यह मिसलेने से example भी कर लेना, same as it is है, एक है question हो जाएंगे तुमसे, कोई problem नहीं होगा, कोई problem है, doubt है, पूछो 3.4 मुझे कराना है, ठीक, अब इसके regarding theory मैंने नहीं बता है तुमें, और 3.3 यह जो है न, 3.3, यह तुम अल्रेडी कर चुके हो, तुमने, मैंने बोल रखा है तुमें करने का, तो 3.3 तुमने अल्रेडी कर रखा है, 3.2 भी कर रखा है, 3.1 भी कर रखा है, यह exercise 3.4 मैंने नहीं करा है, तो इसके जो पीछे का theory है, वो मैं तुमें बताऊंगा, अब next जो वीडियो बनाऊंगा, उसमें 3.4 के concept बताऊंगा, कि तुम इसे कैसे solve करोगे, अब बाकी यह देखा जाए, तो NCRT से हमारा almost 90% जो determinant chapter है, वो complete है, NCRT से, but sorry, determinant नहीं, matrix chapter complete है, किस से, NCRT से, but अभी हमारा matrix chapter complete नहीं है, NCRT से complete है, ठीक है, तो अभी मैं और भी बताऊंग और भी बहुत सारे concept है, बहुत सारे तुमें points है, जो तुमें जानना है, J.M.S. Advance के लिए, तो वह सारे points भी मैं तुमें बताऊंगा, but आपका almost 90% NCRT से complete हो गया, और अब आप करोगे क्या, कि मैं यह जो है, उसका PDF बेज दे रहा हूँ, खुझ से solve करो NCRT, यही मैं बोल स साल का, 12th class है, बहुत important है, तो उतना तो करना ही पड़ेगा, ठीक है फिर, okay